दस वर्ष ये बच्ची का शव पट्टी से लोहे के कुंडे में लटका मिला जिससे खशेत्र में संसनी फैल गई है जनपद मैनपुरी के थाना कोटवालिक शेत्र के पंजाबी कॉलोनी साथ नमबर गली में किराये के मकान में रह रहे है देवमाई निवासी प्रवीन कुमार की पुत्री निशा उम्र दस वर्ष का शव माता की पट्टी पर लोहे के कुंडे में देर शाम लटका हुआ मिला जिससे खशेत्र में संसनी फैल गई है कि आखिर इस छोटी बच्ची की मौत कैसे हुई है जिसकी जानकारी स्थानिय पुलिस प्रशासन को दी गई मौके पर पहुंचे पुलिस प्रशासन के आला अधिकारियों ने मामले की जांच शुरू कर दी है कि आखिर बच्ची की मौत कैसे हुई जिस वक्त बच्ची का शव पट्टी पर लटका हुआ था उस वक्त परिवार का कोई भी व्यक्ति घर पर नहीं था जब बच्ची की मा वापिस आए तो देखा कि बच्ची का शव पट्टी पर लटका हुआ है जिससे बच्ची की मा का औरो कर बुरा हाल हो गया है और आसपास के लोगों का घर पर जमवारा लगा हुआ है ताथा उनके सहीयोगियों की भीड लगी हुई है और पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है कि आखिर बच्चे की मौत कैसे हुई